200 साल पुराने इस मंदिर में होती है मेंधक की पूजा, हैरान कर देगा इसके पीछे करह से भारत में ऐसे कई मंदिर हैं जो अपने आप में अजुवा हैं अब तक तो आपने ऐसे ही मंदिरों के बारे में सुना और देखा होगा जहां अलग-अलग देवताओं की पूजा होती है लेकिन क्या आपने कभी ऐसे मंदिर से बारे में सुना है जहां में धकी पूजा होती है यह अनोखा मंदिर उतरप्रदेश के लखीमपूर Jew खीरी जिले के ओवियल कस्बे में स्थित है यह भारत का एक मातर ऐसा मंदिर है जहां में धकी पूजा होती है बताया जाता है कि यह जगे होयल शेव संप्रदाई का प्रमुख किंद्र था और यहां के शासक भगवान शिव के उपासक थे इस कस्बे के बीच मंडू की अंतर पर आधारित प्राचीन शिव मंदिर भी है यह क्षित्र 11 वी सदी से 19 सदी तक चाहमान शासकों के आधीन रहा था चाहमान वंच के राजा बक्ष सिन्ग नहीं इस अनोखे मंदिर का निर्मान कराया था कहते हैं कि इस मंदिर की वास्तू परिकल्पना कपिला के एक महान तंतरिक ने की थी तंतरवाद पर आधारित इस मंदिर की वास्तू सन्रचना अपनी विशेश शैली के कारण लोगों का मन मोह लेती है बताया जाता है कि ये मंदिर करीब 200 साल पुड़ाना है मां ये दाहे की सूखें और बार जैसी प्राक्रितिक आप दसे बचाव के लिए इस मंदिर का निर्मान कराया गया था में धक मंदिर में दीपावली के आलावा महा शिवरातरी पर भी भक्तों की भारी भीर देखने को मिलती है